आज की वीडियो में मैं आपको गुलाब की पत्तियों से 100% प्योर ऑर्गेनिक अर्क गुलाब आप घर पे कैसे तैयार करेंगे वो भी बहुत आसान तरीके से आपको बताऊंगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है और अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपको अर्क गुलाब 100% प्योर घर पे बनाना सिखाऊंगी और ये बहुत आसान तरीके से सिर्फ़ और सिर्फ बीस रुपए में आप पत्तियां लीजिए और आधा घंटा के लिए उनको चूल्हे पे रखेंगे और हमारा 100% प्योर ऑर्गेनिक अर्क गुलाब जो है वो घर पे रेडी हो जाएगा। आपने पत्तियों को अच्छे से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद उनको सॉस पैन में डाल देना है। सॉस पैन ऐसा होना चाहिए जो कि थोड़ा गहरा हो, ताकि आपने उसके अंदर कटोरी रखेंगे, दो कटोरियाँ रखेंगे तो वो आसानी के साथ जो है वो सेट हो सके। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से एक कटोरी आप नीचे रखेंगे, उसके ऊपर एक और कटोरी रखेंगे और इसके ऊपर जो है वो हम बर्तन का लिड देंगे। अच्छा जी, ये सेट हो चुकी हैं कटोरियाँ। अब हम इसमें पहले डालेंगे पानी, एक से डेढ़ गिलास। ये मैंने सिर्फ़ और सिर्फ बीस रुपए की पत्तियाँ ली हैं, उसमें एक से डेढ़ गिलास मैं पानी का डाल रही हूँ और उसमें इस तरह से कटोरियाँ सेट करके मैंने रख दी हैं। अब मैं इसके ऊपर दूंगी लिड और उसको इसके ऊपर ये सुराख हैं तो इनको मैं आटे की मदद से बंद कर दूंगी ताकि हमारी जो भाप होगी वो बाहर ना निकले। अच्छा, कोशिश कीजिएगा जो बर्तन का लिड हो वो आपका कांच का हो या ट्रांसपेरेंट सा हो ताकि आपको अंदर से नज़र आता रहे। अच्छा, जब ये हमारा पकना शुरू हो गया, हमें नज़र आना शुरू हो गया और प्रोसेस भी शुरू हो गया, तो हम इसके ऊपर थोड़ी सी बर्फ़ डाल देंगे। बर्फ़ डालने का क्या मकसद है, नीचे से जब गर्म होगा, ऊपर से जब ठंडक उसे मिलेगी तो हमारा प्रोसेस जो है वो बनने का ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। तो आपने इसी तरीके से इसको आधा घंटा के लिए चूल्हे पे पहले हाई फ्लेम पे फिर लो फ्लेम पे छोड़ देना है और आधे घंटे के बाद देखिए आपका माशाल्लाह माशाल्लाह घर पे ऑर्गेनिक अर्क गुलाब जो है वो रेडी हो चुका है। बहुत आसान तरीके से हमने 100% प्योर ऑर्गेनिक अर्क गुलाब जो है वो घर पे रेडी कर ली है। अब ये जो बाकी पत्तियां बच गई हैं इनमें बज़ाहिर तो नज़र आ रहा है बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं है, लेकिन जब हम इनको इस तरह से प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारा जो है वो पानी निकल आएगा। ये हमारा बन गया अर्क गुलाब सीरम। ये भी बहुत ज़्यादा useful है, इसको आप फेंकिएगा नहीं, इसको आप सेव कर लीजिएगा और इसको आप हाथों पे, होंठों पे, चीक्स पे जैसे मर्ज़ी इस्तेमाल करें, आपके होंठ पिंक हो जाएंगे और ये पिंक कलर का सीरम है। तो आपने इसको फेंकना नहीं है, इसको भी बहुत useful तरीके से आपने इस्तेमाल करना है। ये जो अर्के गुलाब की क्वांटिटी रेडी हुई है महीना भर आपके लिए काफ़ी है। अब आपने बाहर से महंगे महंगे अर्के गुलाब नहीं लेने, बल्कि घर पे ऑर्गेनिक अर्के गुलाब रेडी करना है। अच्छा जी, मेरा दूसरा जो हैक है वो लेके है मोमबत्ती को। जी जनाब, मोमबत्ती, ये मैंने दो बड़े वाली मोमबत्तियाँ ली हैं, इनको हमने चूल्हे पे रख दिया है ताकि ये मेल्ट हो जाए। जब ये मेल्ट होती हैं तो उसके बाद जो है वो हमने इसका धागा जो अंदर से निकला है इसको निकाल देना है, इसको फेंकना नहीं है। इसको हमने बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल करना है। आपने कोई भी, मैंने थोड़ी दो मोमबत्तियाँ ली हैं तो मेरा बर्तन भी छोटा है, मैंने छोटे वाला गिलास लिया है कांच का, उसमें मैंने रखी हैं पत्तियाँ बहुत ज़बरदस्त सेट करके, और बीच में मैंने डाल दिया है जो अभी धागा निकला था सेंटर में, बिल्कुल वो खड़ा कर दिया है। अब जो मैंने मोमबत्तियाँ मेल्ट की हैं उनको मैं इस कांच के गिलास में डाल दूँगी और आप देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितना खूबसूरत हमारा मोमबत्ती रेडी हुई है और देखने में बहुत खूबसूरत लग रही है। और जब ये जल रही है तो इसकी जो है वो खुशबू बहुत ज़बरदस्त है। आपने इन दोनों ट्रिक्स को अप्लाई ज़रूर करना है और मुझे कमेंट्स में बताना है कि आपको कैसी लगी। इसी के साथ मुझे अपनी इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। Thank you very much. खुश रहें, आबाद रहें।